इधर की साइड में भी खड़ी है और इधर की साइड में भी खड़ी है, लड़के भी खड़े हैं भाई यहाँ पे। आप सोचो लड़के भी है लड़कियां भी है। और यहाँ पे आप लोग किसी भी लड़की को पिक कर सकते हो, लड़के को भी पिक कर सकते हो। और गाइज आप लोग ये शॉप देख रहे हो, यहाँ पे काफी अभद्र अभद्र चीजें देखने को मिलेंगी। कैलाश जा रहा अंदर, देख के आया क्या चीज देखने को मिलेगी। <laughs> क्या दिखा? <laughs> वो बुरा हाल है। ये देखो, ये हॉट हॉट से लड़के बना रखे हैं ना, ये सारे के सारे अंदर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो लड़कियां यहाँ पे जाती हैं। तो अब देखो ये, ये जो ये लड़की है ये इनकी फोटो वगैरह ले रही है। अब वो देखो लड़का पूछ रहा है ना, वो देखो वो लड़का बार बार उससे पूछ रहा है। तो ये देखो ये लड़की आ रही है, लड़के से पूछ रही है। Guys, if anyone watching this video with your family then I recommend you don't watch, because इसमें काफ़ी सारी ऐसी एक्टिविटीज़ शो कर रखी है जो मे बी अभद्र लगे या फिर पसंद ना आए, तो आप लोग फैमिली के साथ मत देखिएगा। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? मैं आपका दोस्त धीरज और आप देख रहे हो Ghoomta Insaan चैनल। तो आज मैं आप लोगों को Japan की एडल्ट नाइट लाइफ दिखाने वाला हूँ। हम लोग आज यहाँ पे Japan की जो नाइट लाइफ है वो एक्सपीरियंस करने वाले हैं और आप लोगों को दिखाऊंगा, because adultery kind of things मैंने काफ़ी ज़्यादा सुनी है Japan के अंदर। हम लोग Japan के नाइट लाइफ को एक्सपीरियंस करने वाले हैं और आप लोगों को दिखाता हूँ कि भाई वहाँ पे क्या कुछ होता है, because हमने थाईलैंड पटाया की नाइट लाइफ तो बहुत देखी है, बहुत सुनी है, लेकिन आप लोग Japan Tokyo की नाइट लाइफ देखना बिल्कुल नेक्स्ट लेवल है। जो आप लोगों को थाईलैंड पटाया में देखने को नहीं मिलेगा, उससे कहीं ज़्यादा आप लोगों को Tokyo में देखने को मिलेगा। तो चलिए आप लोगों को लेके चलता हूँ। और क्या खूबसूरत है यार Japan का जो वेदर है, Japan की गलियां हैं और Japan के घर हैं, वाओ राप चंडस है भाई, बहुत खूबसूरत है। आप लोग Japan की गलियों में घूमोगे ना तो आप लोगों को Japan की स्ट्रीट्स पे एक परसेंट भी गंदगी देखने को मिलेगी। और इस तरीके से यहाँ पे आ, एक स्टोर बने हुए हैं जहाँ पे अगर आप लोगों को घर वगैरह चाहिए तो आप लोगों को ये घर बना घर वगैरह बना के देते हैं। तो ये देखो यहाँ पे आप लोग प्रॉपर्टी वगैरह ले सकते हो। Japan में Tokyo में प्रॉपर्टी सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव है, इतनी ज़्यादा एक्सपेंसिव प्रॉपर्टी शायद पूरे Japan में कहीं पे भी नहीं है। और ये देखो भाई Japan में आओगे ना, welcome to Japan, we are glad to come you Japan. आप लोगों को Japan में है ना, तो आप लोगों को एनिमेटेड कार्टून्स बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाएंगे। देखो इस तरीके से एनिमेटेड कार्टून्स देखने को मिल जाएंगे। और ये जो पूरी शॉप देख रहे हो ना, ये देखो पूरा यहाँ पे कुछ नहीं चल रहा, सिर्फ एनिमेशन गेमें वगैरह चल रही है। और ये देखो यहाँ पे कुछ इस तरीके से चल रहा है। सही है यार, यहाँ पे लोग टाइम पास करते हैं। और जैसे आप लोग थोड़ा सा walk करोगे आप लोगों को यहाँ पे मूवीज़, कार्टून्स और वो सब देखने को मिल जाएंगे। और आप लोगों को मैंने बहुत बार बताया कि Japan में डी वी डी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। यहाँ पे बहुत सारी डी वी डी है। ये देखो आप लोग इनमें से कोई सी भी डी वी डी बाय कर सकते हो जो कि थ्री नाइन्टी युआन की है। और इंडिया में तो डी वी डी कोई बाय नहीं करता। ये देखो ये मूवियाँ हैं, पुरानी मूवियाँ वॉच कर सकते हो, जापानीज मूवीज़। ये देखो <laughs> सही है यार, यहाँ पे आप लोग बहुत सारी डी वी डी बाय कर सकते हो। तो गाइज आप लोगों को एक और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाने वाला हूँ। ये आप लोग देख रहे हो टेलेकुरा, ये टेलेकुरा यहाँ की प्रोस्टिट्यूट शॉप है, जिसको हम लोग बोलते हैं कि यहाँ पे कुछ गलत काम होते हैं, इसके अंदर ये सारा होता है। आप लोग देख के भी आप लोगों को कुछ आइडिया लग रहा होगा, जिसको बोलते हैं टेलाकुरा, जो कि नाइनटीन नाइंटी तक चलता था, लेकिन अभी इस तरह की आप लोगों को ज़्यादा शॉप्स नहीं देखने को मिलेगी। ये टेलेकुरा है, यहाँ पे इनका काम काफ़ी ज़्यादा होता है, तो ये street में आप लोगों को काफ़ी सारी ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो हम लोग इसके अंदर नहीं जाने वाले because हमारा कोई काम नहीं है इसके अंदर। यहाँ पे आप लोग ड्रिंक्स वगैरह पी सकते हो, कोल्ड ड्रिंक वगैरह पी सकते हो। ये नाइन्टीज़ में हुआ करता था, अब आप लोगों को इस तरीके की ज़्यादा शॉप्स देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पे आप लोगों को सर्विसेज कैसी देखने को मिलेगी, आ, अगर आप लोग वहाँ पे जाते हो, अकेलापन महसूस करते हो, तो आप लोगों के लिए ये बहुत ही मज़ेदार चीज़ है। यहाँ पे आप लोग कॉल पे बातें कर सकते हो, फिजिकली भी मिल सकते हो। और यहाँ पे अगर आप लोगों को कोई बंदा चाहिए जो आपसे बात करे और आपका मन हल्का करे, तो आप लोग यहाँ पे जा सकते हो और उससे बातें वगैरह कर सकते हो। तो यहाँ पे इस तरीके की सर्विस अवेलेबल है। आप लोगों को जो टेलेकुरा जगह है, इस तरीके की ज़्यादा जगह देखने को नहीं मिलेगी। आजकल पब ओपन हो गए हैं और क्लब्स हो गए बहुत सारे, तो इस तरीके की काफ़ी सारी चीज़ें ओपन हो गई है। तो लोग इस तरीके की जो शॉप्स है, टेलेकुरा काइंड की शॉप है, उनमें इंटरेस्टेड ज़्यादा नहीं है। गाइस Japan में एज ऑलवेज, जैसा मैंने आप लोगों को बोला है भाई, देखो लोग कितने सिस्टमेटिक है। यहाँ पे लोग एक साइड में खड़े हैं, भले ये एक साइड जा रहा है रो, लेकिन लोग एक साइड खड़े हैं और बहुत टाइम के पंक्चुअल है और लोग हर चीज़ को फॉलो करते हैं। तो भाई देख लो आप लोग कितनी ज़्यादा हलचल है यहाँ पे। आप लोगों को ये पूरा यहाँ पे आप लोग ये टिकट डालोगे ना, तब जाके आप लोग गेट से निकल सकते हो। यहाँ पे गेट बंद नहीं कर रखा है, लेकिन लोग ऑनेस्ट है, ये दिखाते हैं और जाते हैं, because वहाँ पे कोई भी गार्ड नहीं खड़ा है, एक भी गार्ड नहीं खड़ा और एक भी दरवाज़ा बंद नहीं है, बस वो ऑनेस्टी रहती है। यहाँ पे टिकट डालो और निकल जाओगे। और काफ़ी ज़्यादा भीड़ है भाई यहाँ पे, कंफ्यूजिंग है थोड़ा सा। और इधर की साइड, हाँ Japan में आप लोग अगर आप लोग आते हो ना, तो यहाँ पे लोग अपनी गर्लफ्रेंड को फ्लावर बहुत ज़्यादा देते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। और ये सामने कोई बेकरी शॉप है। और जे वाई जे के जो दोनों लाइन है, जे वाई जे के लाइन है ये, और J C J R J R J R J Y J K, ये सारी की सारी गवर्नमेंटेड लाइन्स है। तो आप लोग अगर जे आर पास लेते हो तो इनमें फ्री में travel कर सकते हो। तो भाई आप लोग देख रहे हो यहाँ के मेट्रो स्टेशन में कितनी ज़्यादा भीड़ है भाई। ये शिंजुकु ट्रेन स्टेशन की हालत है, ये देखो, देख रहे हो अफरा तफरी चल रही है यहाँ पे भाई साहब, खतरनाक वाली। <laughs> और गाइज एक और कमाल की बात बता दूं, अब तक हमने दो दिन से है ना ज़्यादा बड़ी बड़ी बिल्डिंगें नहीं देखी थी Japan में, और Tokyo सिटी तो काफ़ी ज़्यादा टेक्नोलॉजी के मामले में बहुत आगे है, लेकिन अब जाके हम लोगों को ऐसा लग रहा है कि भाई मैं आ गया Japan में। और बहुत देखो देखो कितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें लग रही है, काफ़ी खूबसूरत बिल्डिंग लग रही है, खूबसूरत खूबसूरत लड़कियां हैं यहाँ पे, तो मतलब सब चीज़ें खूबसूरत खूबसूरत हैं। तो गाइज़ आप लोगों को मैं एक मेट्रोमन बिल्डिंग में लेके आया हूँ। यहाँ पे आप लोगों को बहुत सारे टूरिस्ट देखने को मिल जाएंगे जो लोकल घूमने आ रखे हैं, बहुत सारे के सारे मिल जाएंगे। यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं। और ये जो आप लोग बिल्डिंग देख रहे हो ना, इसको बोलते हैं मेट्रोमन बिल्डिंग। और यहाँ पे अलाउ भी ऊपर जाना, मे भी ये बिल्डिंग शायद क्लोज कर रखी है। तो देखो ये बहुत बड़ी बिल्डिंग है और कुछ इस तरीके से यहाँ पे व्यूज़ है, और इसके बीच में यहाँ पे लोग सारे बैठे हुए हैं। तो गाइज यहाँ पे एक live शो होने वाला है चार पाँच सेकंड में। ऐसा नहीं है कि Japan में होमलेस पीपल नहीं है, देख सकते हो आप लोग यहाँ पे सारे होमलेस पीपल के घर हैं। और ये देखो यहाँ पे भी कुछ घर बने हुए हैं। और thanks for your support. अच्छा यहाँ पे होमलेस लोगों का घर है, आप लोग देखोगे ना तो यहाँ पे इन्होंने कुछ बॉक्स वगैरह रखे हैं, आप लोग सपोर्ट कर सकते हो। Please take the piece of paper with you, it's the only thanks I can give. Okay, ये होमलेस लोगों का घर वगैरह बने हुए हैं, यहाँ पे आप लोगों को पूरा मिलेगा। देखो ना, ये देखो होमलेस लोगों के घर मिलेंगे यहाँ पे। और लाइफ डिफिकल्ट है। देखो ये अंकल बुजुर्ग आदमी सो रहा है यहाँ पे, ये भैया है यहाँ पे, इसके लगेज वगैरह पड़ा है। तो लाइफ काफ़ी डिफिकल्ट है। ऐसा नहीं है कि यार Japan में सारे अमीर लोग ही हैं, Japan में भी लाइफ काफ़ी डिफिकल्ट है। Japan में भी आप लोगों को होमलेस लोग देखने को मिल जाएंगे। तो गाइस फाइनली हम लोग आ गए शिंजुकु कैपिटल में। यहाँ पे आप लोगों को रियल नाइट लाइफ देखने को मिलेगी। यहाँ पे नौ बजे के बाद तो भाई साहब क्रेजी एडवेंचर रहता है यहाँ पे एक तरीके से, और बहुत ज़्यादा क्राउड रहता है। तो मैं गलत साइड में आ गया, सॉरी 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 सॉरी।
And the street you will see here, this one is real night life area. भाई क्राउड देखो यहाँ पे। अभी हम लोग है ना street में एंटर करने से पहले है ना गॉडजिला हेड में जाके आएंगे, because वो यहाँ का काफ़ी बढ़िया अट्रैक्शन जगह है। बाकी भाई यहाँ पे है ना नाइट में इतना क्रेजी माहौल रहता है ना, कह नहीं सकता, बहुत क्रेजी माहौल रहता है। तो आप लोगों को पहले तो गॉडजिला हेड दिखाता हूँ कैसा क्या दिखता है। बहुत बड़ा है यहाँ का गॉडजिला हेड जो है ना वो बहुत बड़ा है। और जो मेरे साइड में आप लोग, ओ this one, ये देखो ये रहा गॉडजिला हेड, आप लोगों को लेके चलता हूँ। ये यहाँ की नाइट लाइफ, और वो सामने देख रहे हो वो गॉडजिला हेड है। थोड़ा सा मैं जूम करने की कोशिश करता हूँ, दिख रहा है गॉडजिला हेड, वो रहा गॉडजिला हेड। तो गाइज आप लोगों को सही बता रहा हूँ भाई, इसके सामने है ना थाईलैंड की नाइट लाइफ कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है भाई, जीरो परसेंट है। यहाँ पे इतना ज़्यादा क्राउड है और स्पेशली ये जो जगह है ना ये एडल्ट लाइफ स्टाइल के लिए बिल्कुल नेक्स्ट लेवल है। सही बता रहा हूँ भाई, थाईलैंड कुछ भी नहीं है यहाँ पे, कुछ भी नहीं है। अभी आप लोगों को मैं लेके चलने वाला हूँ रियल नाइट लाइफ street जो है जिसका नाम है टोयोको। तो वहाँ पे आप लोगों को बहुत सारी जो एडल्ट्री काइंड ऑफ थिंग्स है वो सारी की सारी वहाँ पे देखने को मिलेगी। बाकी क्राउड बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, और मेरे को लगता है आप लोग यहाँ पे आधे घंटे के बाद आओगे ना तो बहुत क्रेजी माहौल देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा क्रेजी माहौल है भाई यहाँ पे। तो चलिए चलते हैं भाई और आप लोगों को यहाँ का कुछ क्रेजी माहौल दिखाता हूँ। देखो भाई यहाँ पे बहुत बुरा हाल है, ये देखो ये यहाँ की नाइट लाइफ है। आप लोग देख रहे हो साइड में ये जो लड़कियाँ वगैरह खड़ी है यहाँ पे, ये देखो ये क्या सारी की सारी यहाँ पे लड़के भी खड़े हैं, लड़कियाँ भी खड़ी है। आप लोगों को दिखाता हूँ भाई, यहाँ पे लड़के लड़कियाँ दोनों खड़ी होंगी और अपनी फोटो लेके खड़ी है। और यहाँ पे आप लोग इनको पिक कर सकते हो। ये देखो इधर की साइड में भी खड़ी है, इधर की साइड में भी खड़ी है और इधर की साइड में भी खड़ी है। लड़के भी खड़े हैं भाई यहाँ पे, आप सोचो लड़के भी है लड़कियाँ भी है। और यहाँ पे आप लोग किसी भी लड़की को पिक कर सकते हो, लड़के को भी पिक कर सकते हो। तो मतलब कहने की बात यह है कि यहाँ पे लड़के भी आते हैं पिक करने, लड़कियाँ भी आती है। तो भाई ये बहुत क्रेजी माहौल है यहाँ। देखो इधर की साइड आप लोग काफ़ी सारे लोग मिल जाएंगे और सेम इधर की साइड आप लोगों को मिल जाएगा। और इधर ये पूरा नाइट लाइफ है। और गाइज आप लोगों को थोड़ा सा टोयोको के बारे में बता देता हूँ। ये एक जगह टोयोको, यहाँ पे जो होमलेस लोग हैं वो रहते हैं। और यहाँ पे जो लड़कियाँ हैं ना जिनको पैसों की ज़रूरत रहती है, तो होमलेस लोगों की जो लड़कियाँ होती है वो यहाँ पे आके प्रोस्टिट्यूशन का काम करती है। मेरे पीछे आप लोग काफ़ी सारे लोग देख रहे होंगे जो street पे नीचे बैठे हुए हैं, मेरे पीछे देख रहे हो वो भी बैठे हुए हैं। तो ये लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे एक बोर्ड सा लेके खड़े रहते हैं और वो पैसे मांगते हैं कि आप मुझे कहीं भी ले जाओ मैं आप और मुझे इतना पैसा दे देना। तो जितना मुझे लगता है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चार्ज करते हैं, बीस हज़ार तीस हज़ार यान चार्ज करते हैं, जो कि अपने इंडिया के बारह तेरह हज़ार रुपये के आसपास होते हैं। बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। ऐसी नाइट लाइफ भाई आप लोगों को है ना, मैं कह सकता हूँ थाईलैंड में भी नहीं देखने को मिलेगी। बहुत क्रेजी नाइट लाइफ है ये। आप लोग ये देख रहे हो, ये मेरे सामने ये होस्टो क्लब है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे लड़का भी जाता है लड़की भी जाती है। तो जहाँ पे दो तरह के होस्टो क्लब होते हैं, जिस होस्टो क्लब में लड़के काम करते हैं वहाँ पे सिर्फ लड़के ही काम करते हैं, तो वहाँ पे लड़कियाँ जाती है उनको लड़के होस्ट करते हैं। सेम जहाँ पे लड़कियाँ होस्ट रहती है वहाँ पे लड़के वगैरह सारे जाते हैं और उनको पिक करते हैं। तो जैसे ये सिर्फ लड़कों का ही क्लब है, यहाँ पे लड़कियाँ अलाउ नहीं है। इसी तरीके से यहाँ पे अलग अलग तरह के होस्टो क्लब है। आप लोग यहाँ पे फोटो वगैरह देख रहे हो, ये सारे के सारे लड़के हैं, तो इस तरीके के लड़के आप लोगों को अंदर देखने को मिलेंगे। तो मतलब लड़कियाँ भी यहाँ पे इस तरीके की एक्टिविटीज़ करती हैं। तो ये चीज़ काफ़ी शॉकिंग है मेरे लिए, because ये चीज़ मैंने तो थाईलैंड पटाया में भी नहीं देखी। आप देखो ये एक और होस्टो क्लब है, यहाँ पे जो ये हॉट हॉट से लड़के बना रखे हैं ना, ये सारे के सारे अंदर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो लड़कियां यहाँ पे जाती हैं। तो अब देखो ये ये जो ये लड़की है ये इनकी फ़ोटो वगैरह ले रही है, ये देखो इसकी फ़ोटो वगैरह ले रही है, तो मतलब जाते हैं। और उधर देखो यहाँ पे सारे के सारे फ़ोटो हैं। तो काफ़ी क्रेजी है भाई यहाँ पे, जैसा भी है ना बहुत ही ज़्यादा वियर्ड है, सही बता रहा हूँ। और ये आप लोग देख रहे हो मेरे सामने काबाकुरा, यहाँ पे सिर्फ लड़के जा सकते हैं because अंदर जितने भी होस्ट मिलेंगे वो सारी की सारी लड़कियाँ मिलेंगी। तो यहाँ पे आ, लड़कियाँ बिल्कुल भी अलाउ नहीं है, सिर्फ लड़के जा सकते हैं। तो ये चीज़ काफ़ी यूनिक है मेरे लिए। यहाँ पे देख रहे हो फोटो लगा रखी है लड़कियों की। तो गाइज आप लोगों को मैं बताऊँ ना, तो यहाँ के जो क्लब है ना, नॉर्मल प्राइस नहीं है भाई, इतने ज़्यादा एक्सपेंसिव है, इतने ज़्यादा एक्सपेंसिव है, सुपर एक्सपेंसिव है। और यहाँ की नाइट लाइफ है ना भाई, मैं कह सकता हूँ आज इतनी मैं लगभग तीस कंट्री travel कर लिया, और इतनी कंट्रियों में से जो Tokyo की नाइट लाइफ है ना भाई, नेक्स्ट लेवल है, बिल्कुल नेक्स्ट लेवल है। यहाँ पे आप लोग पकड़ पकड़ के यार लोग मतलब यहाँ पे हर street के कोने में खड़े रहेंगे, लड़का भी खड़ा रहेगा लड़की भी खड़े रहेगी, और वो वेट करते रहते हैं हमें कोई ना कोई लेके जाए। तो ठीक है यार, मतलब अच्छी नाइट लाइफ है। और मुझे लगा कि भाई यहाँ की नाइट लाइफ इतनी इंटरेस्टिंग है तो आप लोगों को बतानी बनती है स्पेशली। तो भाई Japan आओ, Tokyo आओ, बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। इसके अपार्ट ये तो चलो ठीक है, ये तो नॉर्मल चीज़ें हैं, बाकी खूबसूरती के मामले में है ना, मैं कह सकता हूँ भाई Japan की टक्कर में कोई भी कंट्री। ये देखो, अब वो देखो लड़का पूछ रहा है ना, वो देखो वो लड़का बार बार उससे पूछ रहा है। तो ये देखो ये लड़की आ रही है, लड़के से पूछ रही है। तो भाई बहुत क्रेजी माहौल है यहाँ पे। ये पैसा दे रहा है और ये कुछ कर रही है, भाई साहब क्या ही माहौल है।
और यहाँ पे आप लोग जितने भी देखोगे ना, ये सारे के सारे क्लब देखने को मिलेंगे आप लोगों को। और यही कुछ माहौल है यहाँ पे, ये सारे क्लब है। लास्ट तक चले जाओगे आप लोग क्लब देखने को मिलेंगे, और पीछे चले जाओगे क्लब, इधर चले जाओगे क्लब, सब क्लब ही क्लब देखने को मिलेंगे आप लोगों को। और माहौल वो देखो, लड़के भाग भाग के पकड़ते हैं भाई। <laughs> खत्म खत, खतरी लड़के हैं भाई यहाँ पे। मैंने तो पहले लड़कियों को ही देखा था, लेकिन Tokyo में भाई पहला ऐसा सीन देखा है मैंने, लड़के भाग भाग के लड़कियों की तरफ जाते हैं भाई साहब। और गाइज आप लोग यहाँ पे होटल देख रहे हो, ये सारे के सारे होटल हैं। ये देखो ये सजा रखे हैं, ये डब होटल्स हैं। डब होटल्स का मतलब होता है जो पकड़ पकड़ के कपल्स लाते हैं वो यहाँ पे जाते हैं। तो यहाँ पे भाई ये चीज़ें बहुत ज़्यादा चलती है, और स्कॉट बॉयज़ और ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा चलती है आप लोगों को। तो यहाँ पे hookup girls and hookup boys बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा भाई। मतलब आप लोगों को हर street पे कोई ना कोई दिख जाएगा। तो ये जो पूरा एरिया है ना, यहाँ पे आप लोगों को सारे के सारे street फूड मिल जाएंगे। इसी एरिया में आप लोगों को सारा का सारा नाइट लाइफ देखने को मिल जाएगा। इसी एरिया में आप लोगों को थोड़ा सा साइड में जाओगे, जितने भी बिजनेस का काम सारा कुछ होता है वो सारा का सारा यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल मैं कह सकता हूँ कि जो Tokyo का जो मेन सेंटर है वो यहीं पे आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये देखो इस साइड में खड़े रहते हैं, बहुत सारे दिखेंगे भाई आप लोगों को, बहुत सारे। ये देखो ये लड़का खड़ा है। बाकी आप लोग ये होटल दिख रहे हो, ये देखो होटल सीजन, और इधर की साइड में ये होटल बाली एड आइलैंड। तो ये सारे के सारे डिफरेंट काइंड ऑफ होटल्स हैं जहाँ पे आप लोगों को different different kind of activities देखने को मिल जाएंगी। Because ये ओवरनाइट नहीं रहते, ये घंटों के हिसाब से रहते हैं ये सारे के सारे। तो क्रेजी है भाई। ये देखो इधर देखो, ये लड़के ये लड़की को हेलो बाय बाय कर रहे हैं। मतलब भाई बहुत बुरा हाल है यार यहाँ पे, बहुत ज़्यादा बुरा हाल है। तो दिखाना तो बनता है ये भाई, जैसी भी नाइट लाइफ है यहाँ पे, पर दिखानी बनती है। अकेले में बैठ के देखो, कैसे भी देखो, लेकिन अच्छा नहीं लगता फैमिली के साथ में। Because यहाँ पे जो इस वीडियो में मैं दिखा रहा हूँ भाई, जैसा था वैसा दिखा रहा हूँ आप लोगों को, इसमें कुछ अलग से मैं आप लोगों को दिखा नहीं रहा हूँ, जो है वो सारी चीज़ें दिखा रहा हूँ। और ठीक है, ये पूरी जगह भाई यही काम की है। यहाँ पे देखो बहुत सारे क्लब, होटल, ये सारे चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। और गाइज आप लोग ये शॉप देख रहे हो, यहाँ पे काफ़ी अभद्र अभद्र चीज़ें देखने को मिलेंगी, तो अंदर जाने की जरूरत है नहीं, पहले ही इन्होंने मेंशन कर रखा है एटीन प्लस टॉप। क्या ही देखेंगे यहाँ पे अंदर, क्या देखेंगे। तो कैलाश इसके बारे में क्या कहना चाहेगा, क्या चीज़ है ये? कैलाश जा रहा है अंदर, देख के आएगा क्या चीज़ देखने को मिलेगी। <laughs> क्या दिखा गाइस यार, कुछ भी कहो, ये पूरे street में जो गंद मचा रखा है ना लोगों ने, भाई क्या बोलूं, मतलब आप आओगे ना तभी आपको समझ में आएगा यहाँ पे जो रियल में गंद मचा रखा है। तो आप लोगों को एक ही चीज़ बोलूँगा, कभी भी Japan आओ ना, ये चीज़ से बच के रहिए। और ये सारी की सारी जगह जो हमारा होस्ट था उसने हम लोगों को बताई है, भाई हमको तो पता भी नहीं लगती कहाँ पे क्या चीज़ है, तो उसने काफ़ी हेल्प की है ये सिटी को ढंग से एक्सप्लोर करवाने की, because real life night life हम लोग नहीं देख पाते, रियली में नहीं देख पाते। अगर ये ना होता ना तो हम लोग ऐसे ही घूम के चले जाते, because ये एरिया बहुत बड़ा दिखता है। और गाइज हमारे को हमारा जो होस्ट है ना वो एक और इंटरेस्टिंग जगह में लेके जा रहा हूँ। तो यहाँ पे भाई साहब बहुत ही इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग जगह देखने को मिल रही है हम लोगों को। अरे ऐसे पेड़ पौधों के बीच में, जंगलों के बीच में पूरी जगह बना रखी है और बहुत ही अजीबोगरीब है। आप लोग देखोगे नहीं, देखो पेड़ पौधों के बीच में, और यहाँ पे क्या दिखाने लाया वो भी आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। इधर की साइड अंदर में कुछ है मेरे हिसाब से, सेम क्लब वगैरह होंगे या फिर कुछ और एक्टिविटी यहाँ पे होती होगी। तो ये बंदा भाई हमें एक एक चीज़ एक्सप्लेन कर रहा है, एक एक चीज़। यहाँ पे भी कुछ ना कुछ तो है ही। और यहाँ पे ना यार अफ्रीकन ने बहुत गंद मचा रखा है। ये बोल रहा है ये गोल्डन गाय है, तो there are so many Japanese restaurant, not restaurant, bars are there oh to enjoy drinks only Japanese.
Uh, bar, bars, alcohol, and meat, meat.
तो आप लोग रियल जापानीज बार को एक्सपीरियंस कर सकते हो और और एक्टिविटी भी यहाँ पे होती है इन बार्स के अंदर। तो देखो बहुत सारे मेल मिलाप कर लो और क्या होगा एक्टिविटीज तो। <laughs>
And you can meet uh, many people in there.
या तो यहाँ पे आप लोग लोकल जापानीज लोगों से मिल सकते हो और ड्रिंक्स वगैरह कर सकते हो। सेम आप लोगों को इस street के अंदर देखने को मिलेगा। यहाँ पे बहुत सारे छोटे छोटे बार बने हुए हैं जहाँ पे आप लोग ड्रिंक्स वगैरह कर सकते हो। और बस यही कुछ है यहाँ पे, कुछ इंटरेस्टिंग है नहीं देखने के लिए।
But be careful, some of the bars are scam.
हाँ अच्छा, so only this place there are so many scammer bars are there,
Uh, not so many, but some of
some of them. तो भाई ये बोल रहा है कि यहाँ पे कुछ हैं, आप लोगों में दिखाता हूँ अंदर से है ना, बहुत छोटे छोटे दिखते हैं, देखो बिल्कुल छोटे छोटे हैं यहाँ पे, ज़्यादा बड़े नहीं है। ये जो गलियाँ हैं देखो छोटे छोटे बार है, यहाँ पे आप लोग लोकल लोगों से मिल सकते हो और बातें वगैरह कर सकते हैं। देखो छोटा सा ही यहाँ पे लड़का लड़की मिलते हैं, देखो लड़का लड़की मिलते हैं। तो भाई हम लोगों को बार वगैरह में इंटरेस्ट है नहीं तो हम लोग अंदर नहीं जाएंगे। आप लोगों को सिर्फ मैं दिखाऊंगा कि यहाँ पे क्या कुछ चल रहा है। छोटे छोटे हैं भाई, मतलब मैं कह सकता हूँ अपने लेटरिन बाथरूम रहते हैं ना, उससे भी छोटी छोटी जगह है। सिर्फ यहाँ पे बार काइंड ऑफ एक्टिविटीज़ हो रही है। देखो अंदर बार है और बस आप लोग यहाँ पे ड्रिंक्स वगैरह कर सकते हो। तो काफ़ी सारे फॉरेनर्स हैं जो ट्रेडिशनल ड्रिंक्स वगैरह करना चाहते हैं तो वो यहाँ पे कर सकते हैं। बस यही कुछ है यहाँ पे। तो मुझे लगा ये भी आप लोगों को दिखाना चाहिए। ये देखो, तो आप सोचो अगर आप लोग एज अ फॉरेनर ऐसी जगहों पे घुसना बड़ा मुश्किल है भाई, पता ही नहीं लगेगा कहाँ पे है। और स्पेशली Japan में छोटी छोटी गलियाँ, छोटे छोटे मकान बने हुए हैं।
तो गाइस अभी आप लोगों को जो जगह दिखाई थी ना उसको बोलते हैं गोल्डन गाय, जो जापानीज में बोलते हैं, हमारा होस्ट अभी बता रहा था। तो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग जगह थी। वहाँ पे आप लोगों को अगर स्पेसिफिक बार बता बना रखे हैं जहाँ पे लड़कियाँ ही रहेंगी कईयों में, तो वहाँ पे लड़कियाँ ही रहेंगी, और जहाँ पे लड़के रहेंगे वहाँ पे लड़के ही रहेंगे। तो ये चीज़ काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी मुझे Japan में। और जगह इतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग देखने को नहीं मिलता, वैसे नॉर्मल नाइट लाइफ रहती है, लेकिन Japan Tokyo की जो नाइट लाइफ है भाई नेक्स्ट लेवल है, बहुत नेक्स्ट लेवल है और काफ़ी ब्यूटीफुल जगह है। तो मुझे लगा मुझे लगता है आप लोगों को ये नाइट लाइफ का वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। गाइज आप लोग ये लाइन देख रहे हो ना, यहाँ पे एक बहुत ही फेमस रेस्टोरेंट है, उसके लिए यहाँ पे सारी की सारी लाइन लगी हुई है। तो देख सकते हो आप लोग कितनी बड़ी लाइन है। तो आप सोचो ये रेस्टोरेंट कितना ज़्यादा पॉपुलर होगा। रेस्टोरेंट है क्या है, कुछ तो है, लेकिन यहाँ पे लाइन लगी हुई है भाई ज़बरदस्त। अभी हम लोगों ने यहाँ पे खाना वाना खाने आए थे because भूख बहुत ज़्यादा लगी हुई है। तो आप लोग एक सबसे कमाल की चीज़ दिखाता हूँ। Japan में लोग, मैं बार बार डिसिप्लिन डिसिप्लिन क्यों बोल रहा हूँ, यहाँ पे अंडरग्राउंड में इन्होंने रेस्टोरेंट बना रखे हैं। तो आप लोग देख रहे हो ये सिजरिया यहाँ पे रेस्टोरेंट है। यहाँ यहाँ पे अंदर पूरी भीड़ लगी हुई है, तो लोग लाइन में खड़े हैं। देखो चेयर लगा रखी है यहाँ पे, तो नंबर से लोग बैठे हैं यहाँ पे और यहाँ पे मेन्यू देखते हैं और अंदर ऑर्डर करते हैं। तो मतलब यहाँ पे लोग ऐसा नहीं धक्का मुक्की कर रहे, लोग लाइन में खड़े हैं और इन्होंने लोगों के लिए स्पेशली बाहर चेयर वगैरह लगा रखी है, तो आप लोग खाना वगैरह खा सकते हो। सेम इस रेस्टोरेंट के लिए इन्होंने बाहर चेयर्स लगा रखी है ताकि आप लोग वेट कर सको। और हम लोग यहाँ पे ये कैफ़े कोई रेस्टोरेंट है, यहाँ पे खाना खाने वाले हैं, तो अभी हमारा नंबर आया नहीं, तो हम लोगों के लिए भी यहाँ पे चेयर्स वगैरह सब लगा रखी है। तो हम लोग यहाँ पे बैठेंगे, उसके बाद में जब हमारा नंबर आएगा तब खाना खाएंगे। ये कोई रेस्टोरेंट है, यहाँ पे शायद वेजिटेरियन ऑप्शन मुझे देखने को मिल ही जाएगा, तो इतना महंगा रेस्टोरेंट मुझे लगा नहीं यहाँ पे ये। तो हम लोग यहाँ पे खाना खाएंगे। बाकी आप लोगों को दिखाता हूँ, ये मशीन लगी हुई है, यहाँ से आप लोग मेन्यू चेक कर सकते हो और फिर अंदर आप लोगों को जो मशीन है ना, रोबोट आपका खाना लेके आएगा और तब जाके आप लोग खाना खा सकते हो। तो भाई आप लोग देख रहे हो यहाँ पे रेस्टोरेंट कुछ इस तरीके से, यहाँ पे ये कुछ रोबोट चलते हैं, वो आप लोगों का खाना लेके आते हैं और हर टेबल पे स्क्रीन पे इस तरीके से कुछ बना हुआ है। ये देखो आप लोगों को ये टेबल मिलेगा, यहाँ पे स्क्रीन बनी होगी, आप लोग कुछ भी ऑर्डर कर सकते हो यहाँ से। You can order anything,
Yeah, yeah. You can order by Oh, yes, yes.
just vegetarian for me.
I see.
हाँ दर्द तो, तो किसी का भी होगा।
Thank you.
ये तेरा है धीरज, ये धीरज का हो गया।
हाँ
क्या दबा दो बटन?
दबा दे ऊपर से, कुछ नहीं है, ये अपना नहीं है।
ये क्या है? ये तो खाना देते ही अपने आप वापस चला गया भाई, लेकिन हो गया है।
तो गाइस हम लोगों ने ये कुछ फूड ऑर्डर किया है। मेरे पास देख लो इतना सा राइस दिया है और ये दिया है, ये कितने का था, कोई ढाई सौ रुपये का है ना। बस साला इसमें पेट में न भरे। और कैलाश ने ये ऑर्डर किया है जिसमें श्राम्प वगैरह है और मशरूम भी है मेरे हिसाब से। और ये जो मेरा होस्ट है जिसने vegetable migrate margherita margherita order किया है। तो भाई अभी मैं आप लोगों को टेस्ट करके बताता हूँ कैसा क्या है। ये चॉपस्टिक तो भाई चाइना में जब हम लोग गए थे ना तब चॉपस्टिक चलाना सीख गए थे थोड़ा बहुत, तो थोड़ा थोड़ा भूल गया पर कोई नहीं। ऐसे ऐसे पकड़ोगे आप ऐसे खाओगे और सेम इसी तरीके से। अब इसमें क्या ही बताऊँ, स्वाद तो कुछ आ नहीं रहा है, प्लेन राइस है, साथ में पता नहीं क्या दे दिया, ठीक है। तो भाई कैलाश ने अभी अभी है ना मछली खाई है, केकड़े खाए हैं और क्या खाया था,
झींगे सी फूड था सारा,
झींगे खाए थे। तो अब बता तू, झींगे थे अच्छे थे क्या थे?
मजा नहीं आया खाने में।
मजा नहीं आया? ऐसा ही होता है जब खाने के बाद है ना आदमी डकार जाता है ना, फिर बोलता है मजा नहीं आया था। अरे अरे कैलाश को जब तक भूख लगती है ना तो तब तक भाई साहब कुछ भी दे दो, अब पेट भर गया इसका, अब तो मजा नहीं आ रहा।
मजा आता तो मैं कह देता मुझे क्या है।
<laughs> और जो इसके पीछे दीदी बैठी है ना, क्या गोरी गोरी दीदी है भाई, अच्छी लग रही है। कैलाश कैसी लग रही है? तौबा तौबा। तो गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही था, काफी कुछ दिखाया आप लोगों को। और यहाँ की जो नाइट लाइफ है ना Tokyo की, ऐसी नाइट लाइफ मैंने पूरी लाइफ में कहीं नहीं देखी भाई। इतनी सारी कंट्रियां travel कर ली, लेकिन ऐसी नाइट लाइफ आपको ना तो थाईलैंड में देखने को मिलेगी ना पटाया में देखने को मिलेगी। और मेन चीज़ है यहाँ पे जो सारी चीज़ें है ना वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक है, जो मुझे लगा कि आप लोगों को दिखानी चाहिए और मैंने अच्छे से आप लोगों को दिखाई है। होप सो आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। और वीडियो खत्म करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा भाई, कोई चीज़ को देख के जज मत कीजिएगा, because सारी चीज़ें एज अ कंटेंट क्रिएटर मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं कहीं पे भी जाऊं तो आप लोगों को सारी चीज़ें दिखाऊं। तो हम लोगों ने अपनी पूरी कोशिश की आप लोगों को वीडियो उस तरीके से रिप्रेजेंट करने की ताकि आप लोगों को चीज़ें ढंग से समझ में आए। तो होप सो आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।